कि नोश्काय स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑन-लाइन संस्थान परिक्षाप्रस में मैं आरो शुक्त लाइक बरपुना आप सभी का स्वागत करता हूं सर प्रतम तो मुझे यह बता दे कैसे हैं सभी कमेंट बॉक्स में ही बता देगी कि बहुत दिन बाद आप से कि इस दम सुस्थ हो गया है कोई खबर क्यों नहीं आ रही है आप हमसे फोन कॉल करके टेक्स मेंजिस करके बार बार पूंशते हैं तो सब कोई खबर है कोई खबर है तो अभी दोपहर में भी थोड़ा बहुत आशिसर ने आपको बताया था थोड़ी सी भनक लगी थी आप रहा है कि इसा काम चल रहा है दो चीजे हो रही है एक तो आपका यूपी एसाई एसाई की नई भरती जिसके बारे में मैंने पहले भी पताया था आप से और वो उसका जो टेंडर है जैसे एक तरफ आपका उतरपतिस कॉंस्टेबल के टेंडर के लिए निवित्ता हैं जार पहले बता दे रहा हूं और वेकेंसी कम है तो कॉंपटिशन भी कम होगा कारण यह है क्योंकि कहीं न कहीं टॉपस बच्चे उसमें तेरा सुन सौने लिष्ट में जाएंगे और आप एक एवरेज बच्चे में जाएगा और जो चूप हुई है वह आपका पुराना उसके बारे में यहाँ पे है आप इसे देख सकते हो कि उत्तरपदेश पुलिस उपनिरिक्षक गोपनिये के लिए 66 पद तो 66 पद यह है उसके बाद बोला है पुलिस सहायक उपनिरिक्षक लिपिक के 143 पद 143 पद यह है और लेखा के 34 पद और इन सब को अगर जोड़ द सकते हैं मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं यह जितने पद इन में आये थे आदी आचन में उसके बाद भी बढ़ सकते हैं विगिप्ति आते आते तक तो जब फाइनल नोटिफिकेशन आएगा तब कितने पद होते हैं इसको आप पहले चलिए करके चलीगा मिनिमम आप को दिए पुलिसव स्वार हो गया है कि हर बार अगर्णी बदल रही है क्यूं बदल रही है सकारण तो नहीं पता चलुल उए ऐसा होता है क्यी बार इनको प्रोफिट भी होता है एजिंश करलने से मैं भी प्रोफिटेवल सोच रहे हूं फिन इस बात में कोई विचार अलग से लाओ आपको फोकस यह करना है कि फिर से 243 पत आ रहे हैं जिसमें से फिर से लिपिक के इस बार आप ध्यान दो किसके लिपिक के 143 पत आ रहे हैं और यह बहुत बड़ी बात है तो इस टेनों वाले जो बच्चे हैं इनमें कॉम्पटिशन और रेड तो कॉम्पटिशन बहुत लिच्ट है आप मन लगा के लग जाए लेकिन इसका मतलब नहीं कि बाकी जो लेखा वाले हैं और जो गोबनिये वाले संबर्ग के हैं UPSI वाले वो डिमोलाइज हो नहीं उनकी पत कम नहीं होते हैं आप यह समझो कि इस पेसल जो एजुकेशन हो को क्या किया है आयोग ने कल लिया है और वो कोशन आपने कहीं न कहीं अभी आंसर की से गलत कंसीडर कर रहे थे तो सभी के मार्क्स 5-6 नंबर 5-6 कोशन यह नहीं 10-12 नंबर बढ़ेंगे और इसका असर एक कट-off पे भी पढ़ेगा दिहान दीजेगा तो जो पूर्व में क और से कारण से वो उस कोशन को अपने आप में गलत मान दा था इससे फाइदा और होगा बहुत सारे बच्चे जो बाउंडरी पे थे वो एक बार क्या होगा बाउंडरी से ऊपर आ गया है मतलब हम नॉमलेशन के बाद उनको और फाइदा मिलने ही वाला है और वो कहीं से ज वह जै तो यहां से भी एक नंबर जिनकी कम आ रहेते उनको गेन होगा यहां से भी एक कोशन मतलब की दो नमबर यहां पर गेन होगा अगले भी देख लें इस को इस प्रस्री यहां पर प्रस्तूत करता है और इसका उत्तर ही उनाइट निशन इंवर्मेंट प्रोग्राम भी था है ना युवेंट इपी जिसे बोलते हो और फूड एंड अग्रिकल्चर और इसके लिए इसने बी और ए दोनों सही माना है पहले भी ही माना था तो जो बच्चे कहीं न कहीं ए मारे थे टिक लगाये थे उनका भी सही हो गया है तो उनको भी फायदा मिलेगा और मोश्टली बच्चे यही थे जो देखो मोश्टी कहने का मतलब है जो सेलेक्शन लेने वाले बच्चे उनकी बात कर रहे है ठीक है उसके बाद देखा जाए तो यहां पर एक कोशन था वाट व कोई location change करता है position change करता है तो वो क्या कहलाँए गति में हो गी और चाल या speed में की तब भी दोनों में होगा तो यह क्या हो जाएगा आपका AOC दोनों सही हो जाएगा तो जो बच्चे छी लगाये था उनका सही है इससे एक चीई समझेगा जो आपका score था वो सभी का 5-6 question या आप बोल सकते हो 10-12 number बढ़ने वाला है और ये 5-6 question आपके उस cut-off को भी थोड़ा list में बढ़ाएगा, मतलब अभी जो आपका cut-off बताया गया था उसमें 5-6 question जोड़के ही चलिएगा, हालागे cut-off पे अलग से analysis, अब लोग बहुत बार पूश्ते हो, तो कोशिस करूँगा कि आपसे अगर एक बार revised form भरवा पाहूं याना वारना उसी पे ही एक revised cut-off आपके लिए जरूर लेके आएंगे, और जो चाहते हो कि हम दुबारा एक बार इसका cut-off जारी करें जब तक result जारी हूँ, तो आप एक बार comment में मुझे जरूर बताईए, ताकि मैं आपके एक बार रूची समझ पाऊं, कि कि cut-off जानना चारें, नहीं जानना चारें, क्या चारें, क्योंकि बहुत सारा उसमें समय लगता है, बहुत सा सा राहत करने वाला है, और यह जो answer कि यह समय बढ़ेंगे, वो बहुत जादा किसी student पे फरक नहीं पड़ेगा, cut-off पे थोड़ा फरक पड़ेगा, number में फरक पड़ेगा, but student के selection उस list में नाम आने पे फरक नहीं पड़ेगा, यह बात समझेगा, वो अपनी जगा पे constant ही रहेगा, थोड़ा बहुत उपर नीचे होगा, 19-20 होगा, तो उसके लिए, अभी हम भी समझ नहीं सकते हैं, कि किसका कौन साइक किया है, कौन गलत किया है, वो तो हम जनकरी नहीं ही, प्राप्त है, हमारे पास अगड़ा उसका नहीं है, तो आप लोग तयारी करते रहों, नया जो बैच अभी चल भी रहा है, UPSI, SI का आप साइड में देख भी सकते हो, है ना, SI की भी आएगी, 800 सम्झिंग पत पे नागरिक वाले के लिए आएगी, और 200 पत के लिए, कौन्फिदेंशियल और बिनिस्टीरियल के लिए आएगी, तो ये आप देखिएगा, दोनों वेकेंसी मिला के अगर देखा जाए, हजार पत से जाता है, और उसके लिए कॉम्बो बैस निकाला गया है, यूपी, SI और SI दोनों के लिए कॉम्बो बैस निकाला गया है, 1200 की फीस है, 699 में आपको मिलना है, लगबग 41, 75 पसंट ये, कर दोनों के लिए कॉम्बो बैस निकाला गया है,